हेलो एडिवन वेलकाम अगेने लर्ण विद्धिमन बचों हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं राइस्थानी सब्दों के हिंदी रूप पार्ट थर्ड पार्ट तक हम कर चुके हैं जिसमें हमने 200 जो सब्द हैं उनके बारे में हमने बात की थी और 201 आपके सामने हैं आकरत आकरत यानि आकरती कही जाती है आकरती जो होती है हिंदी की उस राइस्थानी में उसको क्या कहा जाता है इस तरह मंजहार मंजहार क्या होता है बिल्ली को हमारे यहां पर राइस्थानी में क्या बो जिसको कि देख के चले को services जानवरों प्सुपक्षयों इसको झाम सब्सक्राइब जी सब क्या है इसक우나 को राइशताने में उस्तरा में पhr sinoानी तो आचिताकी तुला थिक है रड़ी को क्या बोल आजए हगन देने लेकिन यहां पर क्या है दरार को क्या का जाता है राए आड़ अच्छी को क्या करता है आची ची चे वृत्क चे मलुए अच्छी है जड़ी मतलब इसमें स्वाद फिश्रा सबकर सब्जा conservation या श्यार श्याला यानि श्रंगार या श्यार को श्याला कहा जाता है इस तरह खगाने खगां किसको कहा जाता है तल्वार अपने खग किसको कहा जाता है पक्षियों को कहा जाता है लेकिन खगां यहां पे तल्वार को कहा जाता है अवदात अवदात यानि हितकारी या उज तरफ स्वार्ण नेन defaz ळैंद उसपर रोभा किसको कहाजाता है राइस्तानी में रोभा किसको कहाजाता स्वार्ण ऊसको कहा जाता है रचस्तानी में पुसकत का सब्द है जो राइस्तानी में यूज किया जाता है जवान यानि जवा वाला जवान है मतलब जीब को जो बोला जाता है उसको रसना का जाता है या वानी को क्या का जाता है रसना का जाता है ठीक है रंच यानि जरासा रंच मात्र भी असर ना होना रंच मात्र सा रंच मातर भी फर्कना पढ़ना थोड़ासाभी फेर रखना पढ़ना जरासा भी फेरत नी इतरह एक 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 इस तरह न्यारी न्यारी अलग होना Stephan थोरा बंड़ा अलग हो गया न्यारी हो गई अलग हो गई तर तर यानि व्रक्ष को क्या कहा जाता है रस अपनत जो और रिलेशन्स के बीच में जो अपनत जो सु किया जाता है वो और रहसक के तौर पर किया जाता है विंग में रास बेस बहुत अच्छा है तो गुल यानि गुड अपने पे हैं फूर्ट एक गुल भी कहे दिया जाता है जो ऊसो siya shhaka चोटे हतोड़े को हमने देखा था घणा कहा जाता है लेकिन जो बड़ा हतोड़ो होता है उसको सावल कहा जाता है इस तरह है भिद भिद यानि भेदना किसी चीज को छेद कर देना उसको भेदना यानि भिद करना भिद खेड़ो खेड़ो यानि उलहाना देना खेड़ो या यानि राइस्थानरी धोरारी सूरा घणा बसत हैं मतलब बहुत सारे सूर यानि बहुत सारे वीर बसते हैं यहां पर सूरी और सूरी यानि विरांगना सूरा यानि वीर और सूरी यानि विरांगना सहनी यानि सहन करना सहनी इसी तरह दाहा दाहा यानि जलन होना दाहा हो रहा कि संसकार नहीं किसी जो मुठ होता है उसको जला दिया जाता है तो ईयुदा संसकार प्यूरड जो सब्द है किस से है। यह संसकत सब्राइव और दाहा जो वह जलन से संभान Banks अधिकर दहन करना दाहा यह सारे सब्द कांथ यह मूलता है संसकत और हिंदी के ही अपदन्स है तो राइष्ठाणी में दहा किसको क़ hang جाता है जलन को उतरी tutaj वले-यांटी कंगण वले आप जानते है गोलाकाड़ चीजों को वले क allora जाता है आए तो वले या यहां हो गहा यानि घर, पहले क्या होता था जब हम किसी listen के काम कर दीद या यो बड़े बत्ती होते थे थे चोटे बच्चों को या फिर उनको प्यार से कुछ भेट दिया करते थे या फिर में एक मित्र दूसरे मित्र को दिया करता था तो वहां पर जो भेट जो सब्द है भेट को एक्चुल में गलत तरीके से पेस किया जाता है बगसीस जो है बगसीस का मतलब है किसी से काम से पूला भी होता है बींद यानी स्वामी भी होता है और यह वह भींद और अर्फर स्क्राइन होता है सांकल емने पढ़ा था जैंड सांकल कैसी होती है सांकल एक compost पहले जब दरौजें हुआ क nova करते थे तो यहां पर कुंदिया प्रापर नहीं होती थी तो जो कुंदिया वो ऊसलो जन्जीर टाइप किसी yssोती थी, तो उसको क्या बोलता है? सांकल लगारना, तो सांकल वो सांकल है और दूसरा लंबी जो जन्जीरे होती है, उनको भी यहाँ पर सांकल आजाता है, तो सांकल किसको कहते है? कुंदी, जो गेट की कुंदी होती है, साव को क्या कहा जाता है, साव कहा जाता है, वाला, वाला यानि बच्चा, विसरे, भूले विसरे आपने सुना होगा, तो भूले विसरे, विसरे यानि भूलना, म, म यानि मत और न, न, एक्च्वल में बहुत ज़्यादा, जब सौर्ट में कहां पर यूज किया जाता है, तो च्फुन नहीं घञते कुझेने देरी इसी तरह यह ट्ययों स्थियोंनी थन जाना ग does आ गमसान आ यनी गंसानी एनि गमासान युद्ध के लिए गमसान बोलते हैं घन मैं तो गयमासान हो रहे हो से मतलब घमासान युद्ध हो रहा है लड़ रहे हैं वह फोट जोड से इस तरह अत्रा यानि इत्रा ठीक है देशड़ है यानि देश पर या देश में धव धव यानि दोड़ना धावक धव धावक से क्या है धावक से धव धवकार्थ क्या है दोड़ना ठीक है इसी तरह ध पास्टू जाम जो बोलते हैं पैडा हुई कोई चीज होगी तो उसको क्या बोलते हैं जामदी गोठ गोठ कोचन जब करवाए जाता है तो गोठ करवाना लाक्याता है घोत ऑप था नगाड़ा आपको पता है िस तरह लग Haam धानम डंरता भी होता ही इस तरह लगा क्या है बल्गा बल्गा को क्या बोलते है लगाम गोधी धाल उसको गतल खेटक तल भाझवार को क्या बोल दो जाता है रूक। इस तरह अतिति इसको इसको Last टीले हृे धर्ती-धोरारी निए रती-धर्ती-धर्ती-धर्ती कां़शी है राइसने और आफेंको मतलब धर्दी धोरारी तो धोरा मतलब रेत के टीले इसी तर रमणना रमणना यानि लीला करना रमणना यानि कहीं पर रुक जाना या वहां ठहट जाना को रमणना बोलते हैं या पिर वहां पर रहने को रमणना बोलते हैं तो इसे लेकिन रमण किसको बोलते हैं लीला को बोलते है खूंटो यानी केंद्र जो होता है उसको इढ़ंडर ग्ष की बिलाजाता है ऐसा कुछ गाना आपने गाना सुनते हैं तो खूसर केंद्र परहने यानी संग मारे लारे चल, मारे लारे चल चोरी दाला मेरे चल उत्प bewश और मतला साथ संग चलना मदुआ यानी मस्त होना धजा यानी धज gज का अपभण्रण्स होका धजा हो गया इस तरह काणी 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 को काणी बोलते हैं यापे, बिचिस, पुरूस के कमर के नीचे का जो वस्त होता है, उसको क्या बोलते हैं, इसलिए बटे वड़ा, यादि उपले रखने की जो कला होती है, एक्षोल में क्या होते हैं, ये जो गोबर के जो थाने चापे जाते हैं, ये कंडे बनाए जाते हैं, उनको इस तरीके से रखा जाता है, क्यों मौसम की वज़े से प्रभावित ना हो, खराब ना हो, तो उसको जिस तरीके से रखा जाता है, उस उपलों को रखने की जो कला है एक तरीके से, उसको क्या कहा जाता है, बटे वड़ा कहा जाता है, एक चोकोर साय या गोला कार्ट, एक की आकरती का एक एक बना दी जाती है इसमें उस रफ्चित होते है उसको क्या कआ sound किया होता है दीमक को उदी कहा जाता है उसे तरह का बहुर को क्या गया बह बहुल अपडती है धूल उरती है तो वह में कि गोल गोल आकरती की वज़ेसे जो भौॉर बन जाता है वाई जब जो यहां राइस्थान में गर्मियों में देखने को आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा तो उसको यहां पर भपूलिया बोलते हैं पान का खेत बजेडा को बोलते हैं इसको क्या पान के खेत को क्या बोलते हैं बजेडा सार्थ वाह सार्थ वाह यह बालद, इस तरह मेवाड की ओड़नी, यह काफी important है, मेवाड की ओड़नी, यानि धिंगलाए भिडर्या, मारवाड की ओड़नी, दामणी, मारवाड की ओड़नी को क्या बोलते हैं, दामणी, चुनाई का काम करने वाला चे जारा, चुनाई का काम करने वाला क्या कहलाता है, और अपने दही को बिलोने वाली मटकी, बिलोवनी, दही को बिलो कर आप गोल गोल गुमा कर जब घी निकालते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, बिलो ना बोलते हैं, कि उसको बिलो लिया, मतलब गोल गोल जोड से गुमा दिया, तो उससे क्या होता है, दही से गी निकलता है, तो इसको जिसमें गुमाया जाता है दही को बिलोने वाली जो मटकी होती है उसको क्या बोलते हैं बिलोवनी कहा जाता है उसी तरह जड़ने को गुमाने वाली रसी जड़ने को गुमाने वाली नसी को क्या बोलते हैं नेत्रा गस्तक किसे बोलती है लीलार इस तरह नौचावर नौचावर कर देना कि चीज को पर यह निच्रावल देश पे नौचावर होना है निच्रावल इस तरह मधुर मधरा नहीं को कोनी यह सब्दों तो बहुत ही ज़्यादा आता है कोनी हर दूसरे तीसे सब्दमें आपको नहीं किनियार्ओ यही जैनिस सक्ल या सूरत वो सक जो चेहरा है यहां इसकी पैसी है निनाओ यहीं केति सब्सक्राइख helps क्रस टाने का थे किया वोतेश्चावल तरह पिज़ते द्रकों के असब्द chef आनुकते हरा हमें क्या दलेख करक्त थाने कर्चानों का था संब्द हो तो सिंग कि году लंबा सही होता है एक यंतर होताओं जिसे कच्ष्र एकठा किया जाता है तो की बनी चाहता है तो एक चाहर सिंगे को होतां कर्ण चौससंगी और भिविचози की इन ब्रें का उपकर्ण हल या से एक सब्सक्रिकव 3 और से पत्थर खोदने का लोहे का उपकरण क्या है हिंसु और पसुओं को खेत में नुक्सान करने से रोक लेने बनाई गई जो दिवार होती है वो क्या कहा जाता है जो किसे बनाई जाती है सामने तोर पे जो लकडियां होती है जो कांटों वाली लगतियां होती है जो जिनको हम राइसान बोलते हैं धांकरी धांकरी लगा देते हैं लोग उतरह मसीन जमीन या दिवार में लगाई गई कील को मेक कहा जाता है देखिए दिवार जो होती है उसको मेड कहा जाएगा बाड या मेड और जब मेक होती है मेक य क्ū्लडी गोबर करेश्री का जो धेखर होता ह्योकुण जञाद है छोटेजो कुलड होता है उसके लिए बहुत दिया तो एक ही सब्सके कos areas हो जाते हैं के बाइब लेकिन आपको जो यहां पर लिखा है उसको ज्यादा तर याद करना है उसका कारण क्या है? कि आपके इस जो words है यह आपके पूछे हैं यह आपकी Book से हैं इससे इनके आने कि संभावना ही जाता है रहती है की कमीहा उसकी उसको पूर्टी करने के लिए जब मत्षी को थोड़ा-ठोड़ा अउठा देते हैं तो उसको क्या बूलते हैं फोला करना बोलते took तो इस पाम को तो बщवर से फूरप को पोला किया जाता है नहीं उठाये जोड़ गया क्या मैं राइस्थान में नहीं बहुत कर रहा हूं क्योंकि ऐसा करने से मुझे पता है बहुत सारे बचों को समझ नहीं आएगा तो इसलिए बोल रहा हूं क्या हल खीचने के लिए बैलों के कंदों पर जो डंडा लगा होता है उस डंडे को क्या बोलते हैं जुड़ा कहा जाता है हकर्नोनिया नाडा यह क्या किसे कहते हैं जूड़े वैया हल के बीच लगी जो रसी होती है या हल के बीच की जो रसी होती है या हल के बीच की जो रसी गई भूमी, रखत कुछ समय के लिए क्यों चोड़ी जाती है, क्यों ताकि उसकी उपजावपन वापिस से आ सके, तो उसको क्या का जाता है, रखत कहा जाता है, हडावो, यानि बिना बोवाई की गई भूमी, इसको बोया ही ना गया हो, तो क्या कहलाती है, हडावो कहलाती ह मदमाखी मद यानी नहाँ पर किसे लिया गया है मद यानी लिखिया गया है सहद से यानी सहद वाली मखी यानी मुमाखी टेक है लुकटी लुकटी यानी लॉमडी को कहा जाता है पर लुक्टी में बहुत रिखीजन होता पर आयने के सभाव नहीं चीज hears को याद रखिए इगा लुकृती जो है वो लॉमडी नहीं के साथ है गाई स्थानी सबनों की हिंदी रूप होते हैं कम्प्लीट तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में तब तक लिए थैंक यू